हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, इस टाइम सर्दियाँ चल रही हैं। सर्दियों में tomato soup मिल जाए तो बात क्या नहीं हो। जैसा कि आप सभी को पता है, टमाटर भी इस टाइम पे, सर्दियों के टाइम पे खूब आते हैं। तो क्यों ना इसका टमाटर सूप बना के इसका लुत्फ़ उठाया जाए। और मैं आज आप सभी को सामने बिल्कुल अलग तरीके से सूप बनाना दिखाऊंगी, बिल्कुल restaurant style. अगर आप इस तरीके से अपने घर पे बनाएंगे तो बार-बार इसी तरीके से बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। हालांकि वैसे तो बाज़ारों में सूप के पैकेट भी आते हैं, बहुत से लोग नहीं बनाते हैं, सोचते हैं अरे ये सब करेंगे इससे अच्छा बाज़ार से पैकेट ला के पैकेट के ही सूप बना लें। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी बनेगा और शुद्ध बनेगा घर पे ही। तो चलिए बनाते हैं tomato soup बिल्कुल अलग तरीके से और बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने टमाटर ले लिए हैं। टमाटर बिल्कुल अच्छे से मैंने वॉश कर लिए हैं। यहाँ पे वन के जी टमाटर हैं। अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा दोस्तों। और जिस जिस टिप से मैं आपको बताऊं उसी टिप से आप भी बनाइएगा। तो चलिए यहाँ पे हमने टमाटर ले लिए हैं और ये नाइफ़ की सहायता से हम टमाटर को इस तरीके से ऊपर से हल्के हल्के हाथ से कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें नीचे से टमाटर के इस तरीके से कट कर लेना है। ये देखिए मैं कर रही हूँ, इस तरीके से करके हमको रख देना है। ऐसे ही हम दूसरा भी टमाटर कट कर लेंगे और सभी टमाटरों को मैं इसी तरीके से कट करके रख लूँगी सभी टमाटरों को। तो यहाँ पे देखिए सभी टमाटर मैंने कट कर लिए हैं। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और बॉयल होने रख दूँगी ढक के, जब तक कि ये टमाटर अच्छे से बॉयल ना हो जाते हैं। तो देखिए इसको ढक के पकने देते हैं अब हम। तो चलिए खोल के देखते हैं। ये देखिए टमाटर हमारे अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। ये एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि छिलके अपने आप निकलने लगेंगे तो टमाटर हमारे अच्छे से बॉयल हो जाएंगे। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लिया है और इनको पहले हम ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे देखिए टमाटर हमने पहले तो ठंडे कर लिए हैं अच्छे से। अब ये टमाटर के जो छिलके हैं दोस्तों, ये देखिए अपने आप निकल जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए बड़ी ही आसानी से टमाटर के छिलके इस तरीके से हम निकाल के सभी टमाटरों के छिलके हम निकाल लेंगे। ये यहाँ पे देखिए एक इसका छिलका हमने निकाल दिया है। इसी तरीके से हम बाकी के टमाटर भी छिलके निकाल लेंगे।
दोस्तों, आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई। तो ये सभी टमाटर के मैंने छिलके निकाल लिए हैं। तो चलिए अब करते हैं इसको ग्राइंड। टमाटरों को हम मिक्सर जार में डाल के टमाटरों को हम अच्छे से फाइन कर लेंगे, बिल्कुल बारीक फाइन कर लेना है। तो यहाँ पे हम सभी टमाटर मिक्सी में डाल के पीस रही हूँ मैं ये, देखिए। और मैं आपको बताऊँगी बिल्कुल फाइन पीसना है। यहाँ पे देखिए ये पिस चुका है, तो ये खोल के देखते हैं। ये देखिए, अब एक मैं बाउल लूँगी बड़ा सा और उसमें चलनी लूँगी। चलनी में हम इस प्यूरी को डाल देंगे और इसको हम चम्मच की सहायता से इस तरीके से छानेंगे और जो इसके जो सूप बनेगा उसका नीचे ये देखिए निकल रहा है नीचे। मैंने सभी टमाटरों की इस तरीके से छान लिया है। तो वहाँ पे मैंने छान लिया है। तो अब यहाँ पे हमने कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। दोस्तों, अगर आप घी ना डालें तो इसमें बटर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे घी डाला है। अब घी हमारा हल्का सा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों गार्लिक, बारीक मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब आप दोस्तों ये सोच रहे होंगे कि इस तरीके से कैसा, तो दोस्तों यही मेरे अलग टिप है आज सूप बनाने का। बहुत ही बढ़िया सूप बनेगा। ये है अदरक जो मैंने इसको भी बारीक कद्दूकस कर लिया था, और ये है हरी मिर्च, इसको भी मैंने कद्दूकस ही कर लिए है। अब इसको थोड़ा सा हम धीमी आंच पे भून लेंगे। दोस्तों काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है। इसी तरीके से आप सूप बनाइएगा, बिल्कुल अलग तरीके से आज मैंने सूप बनाया है। जो ये गार्लिक है, हम सूप पियेंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा, बहुत टेस्टी इसका स्वाद आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये हल्की धीमी आंच पे हमने इसको भून लिया है, ज़्यादा नहीं भूनना है। अब इसमें हम प्यूरी डाल देंगे। ये देखिए सूप डाल देंगे अपना। अब इसको डालने के बाद हम इसको चला लेंगे। बहुत ही टेस्टी सूप बनेगा दोस्तों। कभी भी आपने ये सूप, ऐसा सूप नहीं पिया होगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इसको चलाएंगे हम। सर्दियों का टाइम है, गर्मा गर्म सूप बनाइए, घर में एंजॉय कीजिए, पीजिए। देखिए ये हल्का सा गर्म हो चुका है। तो दोस्तों ये थोड़ा मुझे गाढ़ा लग रहा है, सूप थोड़ा सा पतला होता है, इसलिए मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं, आधा कप पानी ऐड कर दिया है। इसको हम चला लेंगे। आप इसमें चाहें तो कॉर्नफ्लोर वगैरह डाल के इसको गाढ़ा भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं नमक डाल रही हूँ और इसमें आधी चम्मच मैं डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें शुगर डाल दी है मिठास के लिए। इसको हम चलाएंगे और बढ़िया सा खदकने देंगे।
ये देखिए, अब इसको हम चला के थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे तो हमारा सूप ऐसे ही गाढ़ा हो जाएगा। अगर आपको डालना है इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं आज आप सबके सामने बिल्कुल बढ़िया सूप लेके आई हूँ। तो इसको हम खदकाएंगे और चलाते जाएंगे इसको इस तरीके से। ये देखिए, बन के रेडी हो रहा है हमारा सूप। तो ये देखिए यहाँ पे बढ़िया सी खदक आ रही है इसमें। तो ये जो आपको झाग दिख रहे हैं सूप में, उनको दोस्तों हमें हटा देना है। ये देखिए इस तरीके से जो ये झाग ऊपर आ जाते हैं, इनको हमें हटा देना है ऊपर ऊपर से। ये यहाँ पे हमने सारे झाग हटा दिए हैं। तो यहाँ पे सूप हमारा बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए गर्मा गर्म बढ़िया सी खुशबू आ रही है। इसको चलाएंगे। ये देखिए बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। अब इसको अब हम निकाल लेंगे एक बॉल में और गर्मा गर्म इंजॉय करेंगे। ये देखिए, देखिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सूप बन के रेडी हो चुका है। इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तो बार-बार इसी तरीके से आप भी अपने घर पे सूप बनाएंगे और पीजिए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको ये सूप की रेसिपी कैसी लगी है। धन्यवाद दोस्तों, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. और अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। गर्मा गर्म सूप रेडी है। इसमें आप टोस्ट डाल के इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने नहीं डाला है, मैं इसको ऐसे ही पीने वाली हूँ। ये देखिए गर्मा गर्म सूप रेडी है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.